छत्रपति शिवाजी महाराज की।
Hi and welcome to the Big Bench. मैं हूं आपके साथ नमिता सचदेव, मेरे साथ हैं हमारे senior journalist Vikas J Srivastava. Well, आज 30 जून है और आज महाराष्ट्र की डबल इंजन की जो सरकार है ना, उसने अपना एक साल पूरा कर लिया है। देखिए, वैसे तो कोई भी सरकार पाँच साल के लिए बनती है, बट then इस एक साल में CM एकनाथ शिंदे की जो सरकार है उनके क्या-क्या अचीवमेंट्स रहे हैं, क्या अपनी कथनी और करनी पे वो खरे उतर पाए हैं, इस बात पे हम डिस्कशन करेंगे। आज बहुत सारे पॉइंट्स है डिस्कस करने के लिए and I am really really curious to know कि क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुए हैं महाराष्ट्र सरकार की तरफ से आम लोगों के लिए। और एक बात मुझे जो और डिस्कस करनी है ना, वो ये है, देखो जब भी सेलिब्रेशन होता है, I mean एक साल पूरा होता है या बर्थडे भी होता है हमारा, हम सेलिब्रेट करते हैं, तो क्या बोलोगे आप इसमें? मतलब रहना चाहिए था ना यहाँ पे
बिल्कुल नमिता, देखिए देखिए सब कुछ यहाँ पर खेल जो है ना प्रायोरिटीज़ का है। नॉर्मली हम देखते हैं कि जब भी आ, एक साल पूरा होता है तो सेलिब्रेशंस होते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से मौजूदा CM एकनाथ शिंदे की सरकार में प्रायोरिटीज़ जो है सेलिब्रेशन से ज़्यादा हाँ। कुछ और है। आ, हमने देखा कि बीते कई दिनों से जो कैबिनेट एक्सपांशन का काम है वो काफ़ी दिन से रुका हुआ है। सिर्फ 20 मंत्री बन पाए अभी तक, तिरालीस बनाए जा सकते हैं। और किसी भी सरकार को सुचारू रूप से चलने के लिए बहुत ज़रूरी है कि सबके पोर्टफोलियोज डिवाइडेड हों, सबको अपनी अपनी काम की जिम्मेदारी का एहसास हो। और देखिए उनकी ये सब कोशिशें ना, इसका असर भी हो रहा है। आपको पता है पीएम मोदी पर्सनली बहुत पसंद करते हैं CM एकनाथ शिंदे को, क्योंकि वो उनकी कार्य करने की, काम करने की शैली से बहुत ज़्यादा प्रभावित हैं। तो इसका भी असर पड़ रहा है, दिल्ली तक अब उनका नाम गूंज रहा है। और वो जानते हैं कि बीजेपी के शीर्ष नेताओं के साथ बैठकर ही मंत्रिमंडल का विस्तार किया जा सकता है। सो ही is frequenting, मतलब वहाँ पे वो दिल्ली लगातार जा रहे हैं और उम्मीद है कि बहुत जल्दी हमें महाराष्ट्र में कैबिनेट की एक नई शक्ल देखने को मिले। That is the priority right now, ऐसा मुझे लगता है।
अगर CM एकनाथ शिंदे की हम बात करते हैं ना, तो उन पर यह भी इल्जाम है कि उन्होंने अपनी ही पार्टी को तोड़ दिया, शिवसेना को तोड़ के उन्होंने ये सरकार बनाई।
नमिता देखिए, कोई भी पार्टी ना एक लीडर के नेतृत्व में बनती है, एक लीडर के आइडियोलॉजी को लोग फॉलो करते हैं, उससे कनेक्ट करते हैं, उसको फॉलो करने लगते हैं और फिर वो पार्टी धीरे धीरे बढ़ने लगती है। शिवसेना भी बढ़ी, 1966 में बाला साहब ठाकरे ने बनाई, उसके बाद ये पार्टी बढ़ी। कोर जो आइडियोलॉजी थी इसकी वो हिंदुत्व की थी, लेकिन समहाउ मुझे ऐसा लगा कि they have been misguided, like वो रास्ता भटक गए। और पार्टी के टूटने की सबसे बड़ी वजह अगर कोई थी तो ये थी। ये इकलौती वजह नहीं थी, वजहें तो तमाम थी, लेकिन पहली सबसे बड़ी वजह जो मुझे समझ में आती है एक रिपोर्टर के तौर पे, एक जर्नलिस्ट के नज़र से जो मैं देख पाया, वो ये था कि शिवसेना कोर आइडियोलॉजी से भटक चुकी थी। उसे नहीं समझ में आ रहा था कि वो कर क्या रही है, करना क्या चाहती है, आगे का भविष्य उसका क्या है। और ये जो डिससेटिस्फैक्शन है ना, ये एक रात में नहीं हुआ था नमिता, ये इसको पनपने में, जो बोलते हैं ना पाइल अप होने में तकरीबन ढाई साल लगे थे।
हाँ, ऑब्वियसली आप भरते रहते हैं, भरते रहते हैं, फिर ऊपर आके एक स्टेज आता है जब आपको कोई ना कोई डिसीजन लेना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, सिर्फ एकनाथ शिंदे ही नहीं बल्कि पार्टी के और भी दूसरे नेता जो चुनाव जीत के आए थे, उनकी कोई नहीं सुन रहा था पार्टी में।
हाँ,
दे वर डिसग्रंटल्ड, दुखी थे वो। इनफैक्ट जब मैं वर्षा के बाहर खड़ा था, CM रेसिडेंस के बाहर, तो कुछ नेता हमको, मुझको ये भी बोलते सुनाई पड़े थे कि uh, साहब के पास तो हमारे लिए टाइम ही नहीं है, हम आते हैं हमारे साहब से मिलने के लिए। They were addressing to Uddhav Thackeray, और वो ये बोलते हैं कि हम आते हैं चार चार घंटा वर्षा पर CM रेसिडेंस पे इंतज़ार करते हैं और साहब हमको मिलने का समय ही नहीं देते हैं। हमारा this is one of the points, मतलब ये इकलौती वजह नहीं, ऐसी कई वजह मैं गिना सकता हूँ जिसकी वजह से शिवसेना टूटी।
this was one point. But do you think कि uh, ये रीजंस या ये जो आपने अभी रीज़न बोला ये काफ़ी था अपने ही घर को तोड़ने के लिए? अपना मतलब अपने घर में ऐसा uh, इसको तोड़ के कोई अपनी सरकार ऐसे बनाता है क्या?
बिल्कुल नमिता, देखिए आप इसको पार्टी तोड़ने का नाम दे रही हैं, मैं जिस नज़र से इसको देखता हूं ये है पार्टी को भटकने से रोकने का काम किया गया है। जब उन 2019 के चुनाव लड़े गए तो बीजेपी शिवसेना ने साथ में लड़ा, लेकिन अपने पर्सनल इंटरेस्ट की वजह से शिवसेना अलग हो जाती है, वो हाथ मिला लेती है एनसीपी और कांग्रेस जैसी पार्टियों से। वो पार्टियां जो आइडियोलॉजिकली बिल्कुल डिफरेंट हैं, मतलब बोलते हैं ना दो छोर का मेल यहाँ पे देखने को मिला।
जो नहीं हो सकता था हो गया।
तो अब आप मुझे बताइए कि गद्दारी किसने की? आपने जनता से वोट मांगे साथ मिलकर, लेकिन सरकार बनाई आपने अपोनेंट्स के साथ मिलकर, तो गद्दारी किसकी तरफ से हुई? उद्धव की तरफ से हुई, उद्धव ठाकरे की तरफ से हुई। और उसी का बदला, ये फडणवीस कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, फडणवीस ने कहा कि उसका बदला लिया गया है।
अभी रिसेंटली एक ऐड भी आया था जिसमें डेप्यूटी CM देवेंद्र फडणवीस और CM एकनाथ शिंदे के बीच में कुछ रिफ्ट की बातें हुई थी और काफ़ी कुछ कहा गया था, बट then उसको फिर क्लियर किया कि हमारी तो 25 साल की दोस्ती है और फेविकॉल वाला जोड़ है, टूटेगा नहीं टाइप से, ऐसा कुछ है ना।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए इस किस्म के रिफ्ट आते हैं because हर नेता जो है ना वो उसके फॉलोअर्स भी हैं। ये rift basically CM Eknath Shinde और देवेंद्र फडणवीस के बीच की रिफ्ट नहीं थी, ये रिफ्ट अगर थी भी तो उनके फॉलोअर्स के बीच में थी। ऑब्वियसली अगर फडणवीस जो कि पिछले टर्म में CM रह चुके हैं, आ, उनको कोई ये बोलेगा कि वो पहली पसंद नहीं है तो उनके समर्थकों को थोड़ा तो ख़राब लगेगा ही ना। तो उन्होंने एस्केलेट किया था ये मैटर। कुछ बीजेपी नेता ये भी बोलते सुनने में आए थे कि आ, ये स्पॉन्सर्ड है और हम ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। एक डायलॉग तो मेरे ख्याल से ये भी आया था कि आ, मेढक कितना भी बड़ा हो जाए बाघ नहीं बन सकता एंड ऑल that. तो ये पॉलिटिकल डायलॉग्स हैं, होता है। मैं ये बता दूं कि रिफ्ट की जो बात थी वो बहुत सरफेस लेवल पे थी, लाइक उसके डीप में हम जाएंगे तो हो सकता है कि हमें असली वजह समझ में आए, लेकिन वो कार्यकर्ताओं के बीच में एक रिफ्ट थी, न कि दो लीडर्स के बीच में। और वैसे भी उसको अब शांत कर दिया गया है। फडणवीस ने खुद कहा है कि एकनाथ शिंदे वो बॉस है उनके।
तो आपको क्या लगता है कि सीएम एकनाथ शिंदे में ऐसी कौन सी क्वालिटीज हैं विकास जो उनको एक बॉस बनाती हैं या उनको एक लीडर बनाती हैं, एक अच्छा लीडर जिसको कह सकते हैं?
और डेफिनेटली देखिए, अगर वो अच्छे बॉस नहीं होते ना तो रातों रात 40 विधायक उनके साथ उठ के नहीं चल दिए होते। ऑफ कोर्स उन लोगों ने सीएम एकनाथ शिंदे के अंदर उनका बॉस देखा, उनका लीडर देखा, और इसी वजह से शिवसेना का एक बड़ा हिस्सा जो है वो एकनाथ शिंदे के साथ चल के चला आया। तो
बट वो इन्फ्लुएंस भी तो हो सकते हैं उनसे किसी बात से।
ऑफ कोर्स इन्फ्लुएंस थे। देखिए उनके कार्यशैली, the way he functions, like Eknath Shinde ये कहते रहे हैं कि वो नेता बाद में पहले कार्यकर्ता, वो बोलते हैं कि वो ग्राउंड पे रहते हैं। अपार्ट फ्रॉम that एक शिकायत ये भी थी उस उद्धव सरकार में कि बहुत सारे काम रुके हुए थे और ये काम खुद एकनाथ शिंदे जो कि सेकंड इन कमांड थे वो करवा रहे थे। तो ऐसा आदमी जो लोगों के लिए खड़ा है, लोगों के पीछे खड़ा है, लोगों का हौसला बन के खड़ा है, ऑब्वियसली लोग उसको अपना बॉस मानने लगेंगे, अपना लीडर मानने लगेंगे। रही बात देवेंद्र फडणवीस क्यों बॉस बोल रहे हैं, उसका भी एक रीज़न है। देखिए शिवसेना की कोर आइडियोलॉजी क्या थी? हिंदुत्व।
हिंदुत्व नेशनल,
हिंदुओं के वोट मांगे गए, हिंदुत्व की आइडियोलॉजी पे इन्होंने अपनी राजनीति की है। लेकिन उद्धव सरकार में हमको ये देखने में मिला नमिता कि वो आइडियोलॉजी कहीं गायब हो गई, मतलब हवा में उड़ गई, पता ही नहीं चला। ऐसा लग रहा था कि शिवसेना ये वो शिवसेना नहीं है भाई, ये तो कोई नई शिवसेना हम देख रहे थे। आ, शहर में टीपू सुल्तान की जयंती मनाई जाने लगी, और तो और उनके सहयोगी भी हाल फिलहाल में जाके औरंगजेब की कब्र पे सिर झुका रहे हैं, सजदा कर रहे हैं। तो बहुत कुछ देखने में आया था उस समय, और इसी वजह से हिंदुत्व की कोर आइडियोलॉजी को लेकर सरकार आगे बढ़ाने का काम खुद एकनाथ शिंदे ने किया। और प्रॉबेबली मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि यही वजह है उनके बॉस कहलाने की, कि खुद देवेंद्र फडणवीस सैल्यूट कर रहे हैं उनको कि आपने वो किया जो पिछली सरकार नहीं कर पा रही थी। आपको पता है नमिता, हिंदुत्व की बात हो ही रही ना, हिंदुत्व की अलग जगाने वाले खासकर वो काल में कौन से, आ, जब देश गुलाम था, अंग्रेजों का शासन था, हम सावरकर की बात करते हैं, सावरकर को अक्सर भूल जाते हैं।
उन्होंने नामकरण भी किया अभी रिसेंटली,
उन्होंने एक आइकॉनिक लोकेशन का नाम वीर सावरकर के नाम पे रखा और ये दिखाया कि we are still attached to his persona, वो अभी भी रिलेवेंट है, बिल्कुल वो अभी भी रिलेवेंट है।
not only this और भी किया उन्होंने नामकरण, I think.
और ये काम एकनाथ शिंदे ने किया और सीना ठोक के किया। ये भी नहीं कि उनको किसी की इजाज़त लेनी थी, किसी को मनाना था। उद्धव ठाकरे मान मनोबल में लगे रहते थे, लेकिन एकनाथ शिंदे ने काम नहीं किया। उन्होंने बोला कि हमने ऐलान किया, हमने किया। आइकॉनिक लोकेशन है बांद्रा वर्सोवा सी लिंक, बहुत जल्दी बन के तैयार भी हो जाएगा, उसका नाम रखा।
Yes,
इसके अलावा आ, हम अहमदनगर, मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया कि हम उसको अहमदनगर क्यों बुलाते थे, और किसी में हिम्मत नहीं हुई ये बोलने की कि निज़ाम शाही को आप फॉलो कर रहे हो क्या?
हम्म,
जस्ट because वो आया, वहाँ पे उसकी छावनी थी, आपने उसके नाम पे अहमदनगर कर दिया। और आपने ये तक नहीं देखा कि हमारे देश के इतिहास में अहिल्याबाई होलकर का जो कंट्रीब्यूशन है, जिस तरीके से उन्होंने रिफॉर्म किया सोसाइटी को, जिस तरीके से, क्योंकि वो उनकी जन्मस्थली है, वह वहाँ पैदा हुई हैं, उनका नाता उस ज़मीन से ज़्यादा है, उनका नाम होना चाहिए और ये काम करके दिखाया एकनाथ शिंदे ने।
अहिल्या नगर कुछ ऐसा नाम रखा
तो ऑब्वियसली हिंदुत्व की अलख जगाना वो, और सबसे बड़ी बात कि अपने वोटरों से उन्होंने छलावा नहीं किया, हिंदुत्व के नाम पे वोट मांगे और हिंदुत्व के मुद्दे को जगा के भी रखा, हिंदुत्व के लिए काम किया और इसीलिए वो बॉस हैं शायद। आ, ये जर्नलिस्ट के नज़रिए से जो मैं देख पा रहा हूँ वो बोल रहा हूँ, आप डिफर कर सकती हो मुझसे।
आम आम लोगों के नज़रिए से मैं बात कर लूँगी। मुझे ऐसा लगता है कि मैं एकदम कॉमन लड़की हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि बात करना चाहिए। मुझे ये हिंदुत्व वाला मुद्दा इज़ वन साइड, लेकिन एक कॉमन पर्सन के लिए या आम जनता के लिए जो उन्होंने किया, मुझे लगता है कि उसमें एक तो ये है कि अभी रिसेंटली अभी बारिश हुआ था तो वो खुद सड़कों पे आ गए। कहीं ना कहीं मैं भी ये सोच रही थी कि वो हमारे बॉलीवुड एक्टर अनिल कपूर से, उनकी फिल्म नायक से तो इंस्पायर्ड नहीं है। What do you have to say about?
बताइए, आपने सवाल भी खुद किया और जवाब भी खुद ही दे दिया। आप ये कह रही हैं कि उन्होंने ग्रास रूट लेवल पे क्या काम किया है।
लेकिन फिर भी वो गड्ढे नाले ये समस्या नहीं अभी रुकी है ना।
एग्जैक्टली, वही तो मैं कह रहा हूँ ना। आपने अब तक कौन सा ऐसा CM देखा है कि मुंबई जब डूब रही थी तो सड़कों पे थे, वो आके मुंबई का मुआयना कर रहे थे कि कहाँ पानी जमा है, कहाँ पे पानी फंस रहा है और कहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम कैसा है। टेल मी, मुझे तो अभी तक ऐसा CM नहीं दिखा। और वो चूँकि कहते हैं कि वो एक कार्यकर्ता की तरह काम करते हैं तो वहाँ थे वो। तो ये पहली वजह है कि वो ये इस सवाल का जवाब मैं कहूँगा कि है कि उन्होंने ग्रास रूट लेवल पे क्या काम किया है। आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा कि हिंदुत्व से ही सिर्फ सरकार नहीं चलती है, डेवलपमेंट के भी काम करने पड़ते हैं। और मैं आपको एक, दो, तीन, चार नहीं, ऐसे कई काम गिना दूंगा जो एक साल में हुए हैं शिंदे
इवन हेल्थ इंश्योरेंस के लिए भी रिसेंटली उन्होंने
ऑब्वियसली ऐसे कई काम हुए जिस, जिसका सीधा सीधा वास्ता जो है ना वो कॉमन पब्लिक से है। खैर कॉमन पब्लिक पे मैं आता हूँ बाद में। सबसे पहले आपने मुंबई की बात की तो मैं मुंबई की कर लेता हूँ। देखिए, कई काम थे ऐसे जो उद्धव सरकार में फंसे हुए थे। आपने बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट के बारे में सुना ही है, एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, और अगर बुलेट ट्रेन शुरू होती है तो अपना देश भी जो है वो उन देशों के फहरिस्त में, लिस्ट में आ जाएगा जहाँ पे बुलेट ट्रेन दौड़ती हैं। वो एक काम हुआ। मेट्रो की लाइंस जो हैं वो उस पर काम बहुत तेज़ी से हो रहे हैं। होपफुली अगले साल हमको दो लाइन और मिल जाएंगी, ट्रैफिक के काम सॉर्ट आउट हो जाएंगे।
ट्रैफिक को सॉल्व करने के लिए बेसिकली
मुंबई थमती नहीं है, हम हमेशा बोलते हैं मुंबई को बारिश थमा देती है, तो बारिश ना थमाए उसके लिए CM
हमें नहीं थमाया, आज भी बहुत बारिश थी, बता देती हूँ। हाँ,
बिल्कुल, तो एकनाथ शिंदे उसके लिए भी ग्राउंड ज़ीरो पे थे। तो अब इतना सब कुछ आंखों से देखने के बाद अगर कोई ये पूछता है कि डेवलपमेंट के काम कहाँ पर हो रहे हैं एक साल में, तो मुझे लगता है कि ये सवाल ही बेमानी है।
इवन जो हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है वो साढ़े बारह करोड़ लोगों के लिए लाई गई है। और
करेक्ट, ये तो दो दिन पहले ही हुआ। ये दो दिन कैबिनेट, अभी तक ऐसा होता था कि कैबिनेट मीटिंग्स होती थी, छः आठ दस फैसले ले लिए जाते थे। पहली बार ऐसा हुआ है, एक नहीं दो नहीं अट्ठाईस किस्म के फैसले लिए गए, बड़े फैसले।
जो
700 कुछ क्लिनिक्स भी खोल रहे हैं, आपला दवाखाना जिसका नाम।
बिल्कुल, और वो फैसले ऐसे हैं ना, ये ये तो एक दो पॉइंटर्स हैं उसमें। उन्होंने क्या किया है कि हर वो आदमी जो महाराष्ट्र का नागरिक है, जिसके पास राशन कार्ड है महाराष्ट्र का, अब उसको पाँच लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस दे रहे हैं। अब सोचिए ना कितनी बड़ी बात है कि मैं बीमार हूँ, मेरे पास लिमिटेड पैसा है, लेकिन चिंता नहीं है मुझे इलाज की, मैं महाराष्ट्र के किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करा सकता हूँ।
बट एक पॉइंट मेरा यहाँ पे, सॉरी मैं आपको बीच में रोक रही हूँ, कि एक चीज़ हमेशा देखी गई है कि जो अनाउंस किया जाता है या जो कहा जाता है उस पर उसे एग्जीक्यूट कितने अच्छे तरीके से किया जाता है, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट.
हम्म हम्म।
कह देना और करना, जैसे मैंने कथनी और करने की बात कही, तो डू यू एक्चुअली थिंक कि जो कहा जा रहा है वो किया भी जाएगा?
अब बिल्कुल देखिए ये पैटर्न है एकनाथ शिंदे के काम करने का पैटर्न जो है यही है कि वो स्ट्रॉन्ग फॉलोअप लेते हैं। आपको एक बात पता है नमिता, आ, मैं बहुत ज़्यादा बखान नहीं करना चाहता, ये मेरे पॉलिटिकल सोर्सेस हैं, उन्होंने मुझे बताया कि एकनाथ शिंदे सिर्फ चार घंटा सोते हैं।
हाँ, ये मुझे पता है ऑलरेडी.
वो इसीलिए अठारह घंटा बीस घंटा काम कर रहे हैं ताकि जो उन्होंने टेबल किया है आइडियाज़, जो उन्होंने फ्लोट किए आइडियाज़, वो किस लेवल पे एग्जीक्यूट हो रहे हैं वो ये देखना चाहते हैं।
Work is priority to him.
बिल्कुल
मतलब ओवरऑल अगर बात करें तो डेवलपमेंट्स के मामले में, काम करने के मामले में महाराष्ट्र सरकार की अगर पूरी बात की जाए तो एक साल में अगर इतना अचीवमेंट किया है या इतने काम किए हैं तो आने वाले जो आगे के साल हैं इसमें तो और अच्छा काम करके दिखाने ही वाले हो।
बिल्कुल। और देखिए ना उनकी नज़र कहाँ कहाँ जाती है, वो कहाँ कहाँ सोचते हैं।
दूरदृष्टि, विजन, या
हाँ, आपको पता है ये उद्धव सरकार जिसमें कि तीन पार्टियां थीं, एनसीपी, कांग्रेस और शिवसेना, वो एक कहावत आपने सुनी होगी कि तीन रसोइये मिलके खाना खराब कर देते हैं, है ना। तो उस समय भी यही हो रहा था कि एक भी डिसीजन जो लिया जाता था ना वो अच्छे से एग्जीक्यूट नहीं होता था, कहीं ना कहीं अड़ंगा लगता था और कुछ तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, कई काम एग्जीक्यूट नहीं हो रहे थे।
तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, ऐसा भी कहा जाता है।
अभी देखिए आपको याद है इमरजेंसी जब देश में लगी थी ना, तो उस समय के भी कुछ लोग थे जो पेंशन पे थे। सरप्राइजिंगली उद्धव ठाकरे गवर्नमेंट ने उनकी पेंशन रोक दी। ये पेंशन शुरू किया है सीएम एकनाथ शिंदे की सरकार ने वापस से। He thinks about everyone. और वो चूंकि पीएम मोदी की बहुत इज्जत करते हैं, उनके बहुत सारे चीज़ों से वो कनेक्ट करते हैं। पीएम मोदी ने जैसे कहा था कि सबका साथ सबका विकास, तो वो समाज के हर तबके के बारे में सोचते हैं। एक इंसिडेंट मैं साइट करता हूँ आपको, जो सीएम फंड होता है, सीएम रिलीफ फंड, जिसमें से सीएम को ये प्रेरोगेटिव है कि वो निकाल के किसी राहत काम में खर्च कर सकता है। अभी वो किसी कहीं तो दौरे पे गए थे और वहाँ पे एक महिला आई जो कि बहुत गरज में थी, और सीएम एकनाथ शिंदे ने डेढ़ लाख रुपए का चेक इमीडिएटली निकाल के उसको दे दिया। She was a Muslim. मैं मानता हूं कि हिंदुत्व की राजनीति एकनाथ शिंदे करते हैं, लेकिन जब वो मदद करने जाते हैं तो वो ये नहीं देख रहे कि कौन हिंदू है और कौन मुसलमान। वो कहते हैं कि पूरी महाराष्ट्र उनकी प्रजा है, उनका परिवार है, और इसी वजह से वो अलग है। आ, मुझे याद है आ, कुछ दिन पहले जब मैं उनका एक स्पीच सुन रहा था <laughs> वो कहते हैं कि मैं दो दो पेन रखता हूँ।
<laughs>
अब दो पेन क्यों रखेगा आदमी, या तो अलग अलग कलर की रखेगा या फिर, लेकिन वो एक ही रंग की दो कलम रखते हैं, और वो सिर्फ इसलिए कि वो फटाफट सिग्नेचर कर सके उन तमाम कामों पर की फाइलों पर जो कि अटके हुए हैं। वो नहीं चाहते कि सिर्फ मैं साइन नहीं करूं इसलिए काम अटके रहे। ट्रैवल भी कर रहे होंगे ना, उनके जेब में हमेशा दो पेन होगी और वो सिग्नेचर करते चलते हैं ताकि कोई काम ना रुके, लोगों को मदद पहुंचे।
तो ओवरऑल अगर बात करते हैं तो महाराष्ट्र सरकार ने जो जो अचीवमेंट्स किए हैं, जो डेवलपमेंट्स किए हैं, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है और आने वाले सालों में भी आई थिंक वो कुछ और ऐसा करके दिखाएंगे जिससे हम सब जो हम हम कॉमन जनता है या कॉमन पब्लिक है उनको लगेगा कि यस यार हमारे लिए भी कुछ हो रहा है। यही मुझे लगता है गवर्नमेंट से एक्सपेक्ट किया जा सकता है, बेशक वो किसी भी स्टेट की हो या किसी भी कंट्री की अगर हम बात करें।
बिल्कुल बिल्कुल नमिता, देखिए आप गुड गवर्नेंस की बात कर रही हैं और हम एक साल के अचीवमेंट्स पे बात कर ही रहे हैं, तो यहाँ पे ये मेंशन करना बहुत ज़रूरी है कि अब तक हमने जो एडमिनिस्ट्रेशन की शक्ल देखी है ना पिछले सरकारों में, हमने ये देखा है कि हम अपनी गरज के लिए सरकार तक जाते थे, है ना। लेकिन अब ऐसा हुआ है पहली बार कि सरकार आपके घर पर आ रही है। आपल्या शासन, आपली सरकार, आपल्या द्वार, इस किस्म से योजनाएं शुरू की जा रही हैं और सिर्फ मकसद बहुत प्योर है उनका कि हम अपनी ज़रूरतों के लिए, और ज़रूरत किसको पड़ती थी, किसानों को, स्टूडेंट्स को, हाउस होल्ड्स को या फिर कोई स्मॉल एंटरप्रेन्योर्स को, कि वो अपनी गरज के लिए सरकारी दफ्तर जाते थे, अर्ज देते थे, एप्लीकेशन देते थे और एक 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 खिड़की से उस खिड़की वो धक्के खाते रहते थे।
सरकारी कामों में वक्त लगता।
सरकारी कामों में वक्त लगता ही है, लेकिन ये कॉन्सेप्ट ही चेंज कर दिया है। अब ये जो योजना CM एकनाथ शिंदे सरकार की तरफ से आई है वो यही है कि आप मत आइए हमारे पास, हम आपके पास आएंगे। और यही चीज़ें हैं शायद मुझे लगता है कि एकनाथ शिंदे को दूसरे नेताओं से अलग बनाती हैं।
इस पर आप क्या कहना चाहते हैं? मतलब महाराष्ट्र सरकार ने जो एक साल पूरा किया है उसके ऊपर आपकी क्या राय है, क्या अचीवमेंट्स रहे हैं, क्या डेवलपमेंट्स रहे हैं, या कुछ और भी आप शेयर करना चाहते हैं, कोई सजेशन देना चाहते हो तो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिए। Thank you so much, I was so curious to know about everything, है ना, because मेरा politically मैं बहुत ज़्यादा करेक्ट नहीं समझती हूँ हमेशा खुद को, लेकिन इतना नॉलेज जब मिल जाता है तो मैं कह सकती हूँ कि हाँ, CM एकनाथ शिंदे की सरकार के जो डेवलपमेंट्स रहे हैं उनके चलते कहा जा सकता है कि यस, एक गुड गवर्नेंस वाली सरकार या गवर्नमेंट हमको मिल चुकी है।
Thank you, thank you Namita, it's my pleasure.
Thank you so much for watching us on the big bench.